हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके ऑपरेशन से डिलीवरी हुई है तो आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ऑपरेशन के बाद मुझे क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो मैं Dr Sushila Saini इस वीडियो में आपको यही बताने जा रही हूँ कि ऑपरेशन से जब डिलीवरी होती है तो उसके बाद आपको क्या परहेज़ रखना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। जनरली जब भी ऑपरेशन होता है तो इस प्रकार के टाँके पेट पर लगते हैं, जिसकी वजह से पेट में थोड़ा सूजन, दर्द और उठने बैठने में थोड़ी परेशानी रहती है, जिसकी वजह से पाँच से सात दिन तक लगभग लेडीज़ रेस्ट पे रहती है, यानी कि ज़्यादा उनका घूमना फिरना, उठना बैठना नहीं हो पाता है। तो उसकी वजह से कई बार कब्जे की समस्या भी रहती है, पेट में दर्द भी रहता है, भूख भी कम लगती है। लेकिन साथ ही साथ हमें बच्चे को दूध भी पिलाना होता है, इसलिए खाना पीना अगर आप कम लेंगी तो दूध भी कम बनता है, जिसकी वजह से बच्चे की फीडिंग भी पूरी नहीं हो पाती और बच्चा कमज़ोर हो सकता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अपने खाने पीने पे पूरा ध्यान दिया जाए। अब खाने में जनरली डिलीवरी के बाद जो एक इंडिया का ट्रेडिशन है कि मसाला बिल्कुल बंद कर दिया जाता है और दलिया, खिचड़ी या और घी डाल के थोड़ी चीज़ें ज़्यादा दी जाती हैं, जो कि कई बार खाई नहीं जाती है और इसकी वजह से पेट नहीं भरता है और टाँकों को भी भरने के लिए प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है। इसलिए हम जो सलाह देते हैं कि आप रूटीन रेगुलर डाइट खा सकते हैं। खाने में आप पानी अच्छे से लीजिए, सुबह और शाम दूध आप ले सकती हैं, दिन में आप फ्रूट्स वगैरह ले सकती हैं। जनरली डिलीवरी के बाद खटाई खाने के लिए इंडियन ट्रेडिशंस में मना किया जाता है, बट एज अ डॉक्टर हम लोग नहीं मना करते हैं, क्योंकि जितने भी खट्टी चीज़ें होती है जैसे आंवला है, नींबू है, अमरूद है, इन सब चीज़ों में विटामिन सी अच्छा होता है, तो विटामिन सी घाव भरने के लिए बड़ा अच्छा होता है, जैसे कि मौसमी का जूस वगैरह बताया जाता है। लेकिन इंडियन ट्रेडिशंस में ये चीज़ें नहीं दी जाती हैं। तो अगर आप ये नहीं ले सकते हैं तो उसके रिप्लेसमेंट में फिर हम लोग आपको विटामिन सी की गोली भी दे देते हैं। तो लेकिन अगर आप दूध और दही ले लेती हैं तो आपको विटामिन बी ट्वेल्व की और एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट होती है वो उससे पूरी हो जाती है। दही लेने से आपका गट का फ्लोरा यानी कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो अच्छे रहते हैं। तो सिजेरियन ऑपरेशन के बाद जो कई बार एंटीबायोटिक्स आपको दी जाती है तो उससे कई बार आपका पेट ख़राब हो जाता है, मुंह में छाले हो जाते हैं, तो वो सब चीज़ें उससे ठीक हो जाती है। इसके अलावा आप जैसे दाल ले सकती हैं, खिचड़ी ले सकती हैं और सब्जियों वाली आप खिचड़ी बनवा के लीजिए। प्लेन दलिया आप लेती हैं तो उससे एसिडिटी होती है, कब्जी होती है। अगर दलिया भी खाना है तो उसमें सिंपल सब्जियां आप ऐड कर सकती हैं। सब्जियां खाने की कोई मनाही नहीं है, इंडियन ट्रेडिशंस में भी अलाउड है। तो अच्छी सब्जियों वाला आप दलिया या खिचड़ी आप बनवा लीजिए, जिससे कि आपको मिनरल्स और विटामिन्स भी पूरे मिलेंगे और किसी प्रकार की न्यूट्रिशन की कमी भी नहीं होगी, पेट भी भर जाएगा। अब ये कहा जाता है कि आपको नमक नहीं देना क्योंकि टाँकों में खुजली चलेगी, लेकिन ऐसा नहीं है, ये एक मिथ है, फैक्ट नहीं है।
खुजली जो चलती है टाँकों के अंदर, तो जब भी टाँकों की हीलिंग होती है तो उसमें हिस्टामिन नाम का केमिकल इन बॉडी के अंदर ही बनता है और हिस्टामिन की वजह से ही टाँकों में खुजली चलती है, ना कि नमक खाने की वजह से। तो नमक खाना चाहिए, क्योंकि अगर आप नमक नहीं लेती हैं तो आपका ब्लड प्रेशर कम हो सकता है, आपको घबराहट चक्कर की प्रॉब्लम हो सकती है। तो नॉर्मल जो नमक आपको खाने में लेना चाहिए वो ज़रूर लेना चाहिए, उसको बंद नहीं करना चाहिए। इसके अलावा मीठा खाने की कोई मनाही नहीं होती, आराम से आप चाय में, दूध में या जो भी आपको हलवा वगैरह जो भी खाना तो आप मीठा आराम से ले सकती हैं। तीसरा सवाल ये पूछा जाता है कि घी कितना खा सकते हैं। इसके लिए हमने एक पूरा सेपरेट वीडियो बनाया है कि आप डिलीवरी के बाद कितना घी खा सकती है, बट जनरल एडवाइस यही है कि आप जितना नॉर्मल घी आपको रोटी पे लगाने के लिए या हलवे में डालने के लिए जिसमें भी आपको डालने के लिए चाहिए वो आप ले सकती हैं, लेकिन एक्स्ट्रा ना ले। इसके अलावा आप दालें सारी ले सकती हैं, क्योंकि अगर आप दालें लेती हैं तो कम मसाले की आप दाल बना लीजिए, तो दालें लेने से आपको प्रोटीन की कमी नहीं होगी, हीलिंग भी अच्छी होगी, रिकवरी भी फास्ट होगी। इसके अलावा आप रोटी ले सकती हैं, चावल ले सकती हैं, और अगर आपको कब्ज़े की समस्या रहती है तो आप रोटी में अजवाइन डाल के ले सकती हैं। और कई बार अजवाइन अलग से भी खाने को दी जाती है डिलीवरीज़ के बाद। लोगों का विश्वास होता है कि जो पेट का जो बड़ा है या बढ़ गया है तो पेट अजवाइन से छट जाएगा यानी ठीक हो जाएगा, बट वो फैट डिपॉजिशन एक अलग चीज़ है, उसका मैनेजमेंट आपको अलग करना पड़ेगा। लेकिन अजवाइन खाने से आपका कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं होगी, तो आप अच्छे से अजवाइन खा सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा लेती हैं तो डायरिया की प्रॉब्लम भी हो सकती है। बहुत से हमारे पेशेंट कंप्लेन करते हैं कि इनको डायरिया हो गया है, यानी कि दस्त लग गए हैं, तो वो जनरली अजवाइन खाने से होता है, तो उसमें अजवाइन की मात्रा आप कम कर सकती हैं। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आया कि आपको तीन से चार लीटर पानी पीना चाहिए, सुबह शाम दूध ले सकती है, दिन में दही ले सकती है, पेट भर के आप खाना खा सकती है, क्योंकि कम खाना खाने से टाँकों पर ऐसा ऐसा नहीं है कि कम खाना खाएंगे तो टाँके जल्दी भरेंगे और ज़्यादा खाना खाएंगे तो पेट फूलेगा और टाँकों पे खिंचाव पड़ेगा। जितना आपको भूख लग रही है उतना आप खाना खा सकते हैं। आप रोटी ले सकते हैं, दाल ले सकते हैं, चावल ले सकते हैं, हरी सब्जियां सारी खा सकते हैं, फ्रूट्स आप सारे ले सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन के लिए आप अजवाइन और पपीता ले सकते हैं, और इसके अलावा जूसेस आप ले सकती हैं और दूध में प्रोटीन पाउडर डाल के ले सकती हैं। इसके अलावा यदि कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकती हैं। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।